नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है Jyotish Zara Hat Ke देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड। एक नव दुर्गा के नवागमन के निमित्त हम सब एक नई सीरीज़ लेकर के चले हैं। हर दिन हम आपको शारदीय नवरात्रि से संबंधित कुछ नई जानकारियां दे रहे हैं और 90% हमारी कोशिश है कि हम आप लोगों के मन से जो वहम है उनको निकाल दें। वहम कैसा होता है? जैसे दिया बुझाए, कुछ जल गया अचानक से, अगरबत्ती जलाए, साड़ी हल्की सी। देखिए, दो राय नहीं कि घटनाएं संकेत तो देती हैं, लेकिन उसमें सकारात्मकता ढूंढना ये कौन करेगा? चलिए माना कि अगरबत्ती दिया जलाते हुए आपकी साड़ी का पल्लू जल गया, आसन जल गया, पैंट जल गया, पाजामा जल गया, इसमें क्या हम सकारात्मकता ढूंढें? ठीक है, मैं समझ रहा हूं। एक सकारात्मकता इसमें यह है कि भैया पूरा जल सकता था ना, आग लग सकती थी, छेदे तो हुआ खाली। तो अंधविश्वास को बढ़ावा नहीं देना है, इससे हम अपने जीवन को नरक बना देते हैं। आज जो जानकारी मैं लेकर के आया हूं आप लोगों के निमित्त, नवरात्रि के मध्य में अगर किसी तरह के अप्रिय समाचार आपको सुनने को मिले, व्हाट इज दिस, ये क्या है? जैसे मान लीजिए आपके कुल खानदान के किसी व्यक्ति के अकाल मृत्यु की सूचना नवरात्र के दूसरे, तीसरे, पांचवें, सातवें दिन मिल जाए अचानक। आपने कलश स्थापित किया है, घट स्थापना हुई है, परिवार में हर कोई व्रत रह रहा है, एक पर्व का माहौल अचानक से गमगीनियत में चेंज हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। चलिए, जीवन मृत्यु विधि हाथ में है, लेकिन यह सूचना आपको जो प्राप्त हुई किसी के मरने की, आपके कुल खानदान से, ससुराल मायके से, कहीं से भी, ददिहाल ननिहाल कहीं से भी, ये संकेत क्या कोई बहुत बड़े अनहोनी का है? ये एक बड़ा प्रश्न है।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इस प्रकार की सूचना एक सूचना मात्र है, शास्त्रों में वर्णन है। ऐसी परिस्थिति में अचानक अगर परिवार में सूतक लग जाए, कोई मृत्यु हो जाए, कुल खानदान का कोई अकाल मृत्यु हो जाए नवरात्रि कलश स्थापना के मध्य में, तो क्या करना चाहिए मैं उसके विषय में आपको बता देता हूं। आप जो दीपक है जिस कंडीशन में है, अखंड है, तो वहीं पर छोड़ दीजिए। अब उसको खंडित होने दीजिएगा, दीपक को स्वतः बुझ जाने दीजिएगा, बुझाना नहीं है। बाकी मानसिक रूप से आप माँ को ध्यान में रखें, जो बाह्य रूप से कुछ उस मृतात्मा के निमित्त ये शोक संवेदना है, ये कोई अपशगुन नहीं है। एक बात मैं इस बात को आपके दिमाग में बैठा देना चाहता हूँ, यह अपशगुन नहीं है, एक होनी है जो अनहोनी के रूप में आपके समक्ष अचानक से आ गई। आपको बहुत शालीन और शांत और संयत रहना है। कोई बात नहीं माँ, आपकी मर्जी है, हम कर भी क्या सकते हैं, आप बताओ। तो जो ज्योत जग रही है वो अपने आप शांत होने दीजिएगा, उसको नए तरह से फिर से उसमें तेल या घी डालने की आवश्यकता नहीं है। नंबर दो, किसी भी कीमत पर उद्वेलित होकर के कुछ आपको नहीं करना है। भोजन या उपवास जो आप कर रहे हैं उसमें हम आप पर छोड़ते हैं। शास्त्रों में ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप तीन दिन व्रत हैं, चौथे दिन कोई ऐसी खबर आ जाए तो व्रत खोल के खाना खाने लग जाओ, नहीं। पूजन आपने बंद कर दिया, सूतक में मंत्र जाप, मूर्ति स्पर्श और दीपक प्रज्वलन तीन चीज नहीं होता है। वही तीन चीज छोड़ करके बाकी सब कुछ किया जा सकता है। तो आप फलाहारी रहते हुए भोजन त्यागे रखें तो मृतात्मा के निमित्त भी रहेगा और माँ का आराधना भी रहेगा, मन आपका शांत रहेगा। भोजन त्यागने से हमारे मन में शांति आती है क्योंकि हम फलाहार पर रहते हैं, प्रकृति की शक्तियों को महसूस करते हैं। ऐसा नहीं कि खाना ना खाने से माँ बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाती है।
ऐसा नहीं है। इसका एकमात्र उद्देश्य है कि जो प्रकृति की जननी है, माँ है, उसकी शक्तियों को हम आत्मसात कर रहे हैं। तो आप खाना हम आप पर छोड़ते हैं, आपकी क्षमता है। अगर कोई मेडिकली अंडर ट्रीटमेंट है तो वो अपनी डॉक्टर से कंसल्ट कर सकता है। तो इससे कुछ अनहोनी की आशंका नहीं है, कोई डर नहीं है कि अब तो हम बर्बाद हो जाएंगे, सड़क पर आ जाएंगे, भिखारी हो जाएंगे, कोई मर जाएगा। मृत्यु की सूचना कहीं से भी चिंता की आवश्यकता नहीं है। एक सामान्य प्रक्रिया है, होने दीजिए, चलने दीजिए, टेंशन ना लीजिए, बस कदम अपना आगे बढ़ाइए, माँ का ध्यान करिए, उस क्रिया में प्रक्रिया में सम्मिलित हों। बाकी यहाँ जो कलश वगैरह है ये जब शुद्ध हो जाए, सूतक ख़त्म हो, तेरहवीं ख़त्म हो जाए, तो आप जैसे जो करते हैं, जैसे जो क्षेत्रीय वगैरह होता है, जौ वगैरह, वो कहीं पौधे के नीचे डाल दें, गौ माता को डाल दें, कुछ रख लें, मिट्टी तुलसी के नीचे डाल दें, घट घड़े को जो मिट्टी का कलश है उसे आप जल प्रवाहित कर दें या मिट्टी खोद के उसके अंदर डाल दें। पॉलीथिन का प्रयोग नहीं किया जाता है, उसको ध्यान दीजिएगा। तो एक बहुत बड़े वहम से हमने आपको निकाला है, अभी बहुत सारे वहम से और निकालेंगे हम। अंधविश्वास पर वार है ये, नवरात्रि का प्यार है ये। Thank you so much अपने प्यार बनाए रखने के लिए। 29 तारीख से लगातार, अर्थात कल से लगातार हमसे आप गाज़ियाबाद मिल सकते हैं और इसके बाद पुणे, मुंबई और कलकत्ता, तीन शहर और हम अक्टूबर में टच करेंगे। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।